पूज्य गुरुदेव, ब्रह्मचारी धीरज भैया राहतगढ़ से पूछ रहे हैं, पहले यह कहा जाता था कि पूजा, शांति धारा, विधान, अभिषेक आदि ये सभी तरह की समस्याओं का निधान इनसे होता है, इस पर दृढ़ ध्यान रखो। परंतु आज जब समस्या आई तो पूरे सभी कार्य बंद करने को कहा जा रहा है। तो कहाँ गई मंत्रों की शक्ति? इसे लेकर कुछ लोग ये कहने लगे हैं कि आप लोगों की क्रियाकांड व्यर्थ है। गुरुदेव, ऐसे लोगों को क्या जवाब दूं?
देखिए, जहाँ तक धार्मिक क्रियाओं का सवाल है, इनका निश्चित लाभ है, इनका प्रभाव है, पर धार्मिक क्रियाओं का वैयक्तिक लाभ विशेष है। सामुदायिक लाभ सब तक नहीं पहुंच पाता, क्योंकि आज दुनिया में सकारात्मकता कम, नकारात्मकता ज़्यादा है। धर्म करने वाले लोग कम, पाप और पाखंड में रमने वाले लोगों की संख्या बहुत अधिक है। इसलिए जब ऐसी महामारियां आती है, उस घड़ी में व्यक्तिगत धार्मिक क्रियाओं का असर समुदाय पर पूरी तरह नहीं पड़ पाता। लेकिन ऐसी घड़ी में भी जो धर्म करते हैं वो अपने आप को सुरक्षित कर लेते हैं। बीमारी से सुरक्षित करे या ना करे, भय से तो अपने आप को मुक्त कर ही लेते हैं। जहां तक सवाल है धार्मिक क्रियाओं को बंद करने का, तो धर्मियों ने धार्मिक क्रियाएं कहीं बंद नहीं की। धर्म तो आज भी उनका चल रहा है। धार्मिक क्रिया का तरीका बदला, वो केवल इसलिए कि रोग संक्रामक है और संक्रामक रोग से बचने के लिए हमें कहीं समूह में एकत्रित नहीं होना। इस सावधानी से मंदिर आदि को बंद किया गया, वहां से दूर रहने की बात की गई। लेकिन ऐसी घड़ी में भी जो नमोकार जप रहा है, जो भगवान की भक्ति कर रहा है, जो भक्तामर का पाठ कर रहा है, वो निश्चिंत है, उसके मन में कोई भय नहीं है। वो इस श्रद्धान से जी रहा है कि जब तक मेरा पुण्य है मुझे कुछ भी नहीं हो सकता, और जो होगा हम उसे सहेंगे। ये विश्वास धर्म देता है। इसलिए धार्मिक क्रियाएं कभी व्यर्थ नहीं होती। जो लोग इस तरह की बातें कर रहे हैं वे धर्म के मर्म को नहीं समझ रहे हैं। और एक बात और समझना चाहिए, अगर अचानक कहीं आग लग जाए तो उसे बुझाने के लिए पानी डालने का काम समझदारी कहलाती है। पर जानबूझ करके आग में कूदना क्योंकि मेरे पास पानी है, समझदारी नहीं। अचानक कोई विपदा आ जाए, उस वैयक्तिक विपदा के निवारणार्थ यदि हम कोई धार्मिक क्रिया करते हैं वो उपयोगी है, पर सर्वत्र विपदाएँ दिख रही है और जानबूझ करके हम वो कार्य करें, ये तो बेवजह आग लगाने जैसी ही प्रवृत्ति है ना। इस तरह की मूर्खता कोई धर्मात्मा नहीं करता। इसलिए हमें समझदारी रखनी ही चाहिए। और कल महावीर जयंती है। हमने अनेक बार इस मंच से बोला है कि इस आपातकालिक स्थिति में अपनी धार्मिक क्रियाओं को अपने घरों तक सीमित रखिए। कल आप लोग मंदिरों में फिर भीड़ लगाने की कोशिश नहीं कीजिएगा कि आज तो महावीर जयंती है। आपको शासन और प्रशासन की हिदायतों को मानना ही आपकी सुरक्षा के लिए, समाज की सुरक्षा के लिए, राष्ट्र की सुरक्षा के लिए, पूरी मानवता की सुरक्षा के लिए है। सच्चे अर्थों में देखा जाए तो यही भगवान महावीर के आदर्शों का अनुकरण भी है। इसलिए इसमें किसी प्रकार का लोभ लालच मत करना, अपनी भावनाओं पर संयम रखना, और जिस तरह का कार्यक्रम आप लोगों को बताया गया है आप उसी कार्यक्रम में अपने आप को सहभागी बनाएँ। ठीक आठ बजे अपने अपने घरों में आपको घंटे बजाना है, तालियाँ बजानी है, थालियाँ बजानी है, जो आपके पास सुलभ हो। जयकारों से इस पूरे के पूरे भूमंडल को गूंजा देना है। और आठ पाँच के बाद यहाँ से जो अभिषेक होगा आपको दिखाया जाएगा, उस अभिषेक और शांति धारा को देखें और वही पूजन को आप अपने घर बैठकर सामूहिक पूजन जैसा मान लीजिएगा और पूजन होगा। और उसके बाद भगवान महावीर के इस जन्म जयंती के अवसर पर आप सबके बीच जो सामयिक उद्बोधन होना है वो होगा। ये लाभ आपको मिल रहा है। और शाम को उसी तरह आप सब आरती उतारने का कार्यक्रम करेंगे। तो ये एक कार्यक्रम है, आपको उसी तरीके से लेकर के चलना है। तो जो बात अभी मैंने आप सबसे कही, किसी भी चीज़ की नकारात्मक व्याख्या कतई उचित नहीं है। जिस क्रिया का जो लाभ है वो है ही। जो धार्मिक क्रियाओं को कोरा क्रियाकांड बताते हैं वो ठीक तरीके से नहीं समझे। इस सब का प्रत्यक्ष लाभ जीवन में सकारात्मकता की वृद्धि है।
यदि हम पूजा पाठ आदि करते हैं, मन के नकारात्मक आवेग शांत होते हैं, भय और उद्वेग शांत होता है, तो इससे बड़ी बात और क्या है। आत्मविश्वास की वृद्धि होती है तो इससे बड़ी उपलब्धि क्या है। इसलिए इनकी अपनी उपयोगिता है, इनकी अभी प्रासंगिकता है। और अभी यदि इन्हें से दूर रहने के लिए कहा गया, इसका मतलब ये नहीं कि वे निरर्थक है, इसका केवल यही है कि वो समयोचित नहीं है। और जो क्रियाएँ समयोचित नहीं, उससे हमें थोड़ी देर के लिए दूर रहना चाहिए। यह आपातकालिक धर्म है जिसे हमें सबको स्वयं के, समाज के और राष्ट्र के हित में निभाना ही चाहिए।